हेलो एवरीवन, आज हम बात करने जा रहे हैं एचएसजी टेस्ट किसे कहते हैं। तो आइए जानते हैं एचएसजी टेस्ट किसे कहते हैं। एचएसजी टेस्ट जो फैलोपियन ट्यूब्स की स्वास्थ्य समीक्षा करने में मदद करता है। यह टेस्ट निर्धारित कारणों से मांसपेशियों और फैलोपियन ट्यूब्स के विकास, रूपरेखा, खींचन और ब्लॉकेज की जांच करता है। आज इस वीडियो में हम एचएसजी टेस्ट के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे, जिससे आपको इस प्रक्रिया के महत्व और उपयोग को समझने में मदद मिलेगी। तो जानते हैं एचएसजी टेस्ट क्या है। एचएसजी टेस्ट एक विशेष चिकित्सा प्रक्रिया है जो महिलाओं के प्रजनन प्रणाली को जांच करने के लिए की जाती है। इस टेस्ट के द्वारा फैलोपियन ट्यूब जो अंडाशय को गर्भाशय तक जोड़ती है, उसकी स्वास्थ्य स्थिति का मूल्यांकन किया जाता है। यह टेस्ट फैलोपियन ट्यूब्स के नलिकाओं के ब्लॉकेज, खींचन, टॉर्च इन्फेक्शन, मांसपेशियों की स्वस्थता और अवसाद की जांच करता है। इस तरह के टेस्ट के द्वारा चिकित्सक गर्भाशय के विकास, प्रजनन क्षमता और आंगन दर्शाने वाले सेल्स की जांच की जाती है, जहां गर्भनाल को नीचे आयामित किया जाता है। एचएसजी टेस्ट कैसे किया जाता है? How is the HSG test done? HSG test एक साधारण प्रक्रिया है जो अस्पताल या चिकित्सा केंद्र में किया जाता है। यह आमतौर पर फैलोपियन ट्यूब्स की रेंज में क्लोरोस्कोपी का इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रक्रिया के कुछ मुख्य चरण हैं, जैसे कि पहला हुआ कि उसको तैयारी कैसे किया जाए, फिर दूसरा टेस्ट का दिन कब रखा जाए, फिर तीसरा उपकरण और सैनिटाइज सैनिटेशन, चौथा उपस्थिति और स्थानीय एनेस्थीसिया, पांचवा टेस्ट की प्रक्रिया, छठवां परिणाम और सलाह। तो आइए जानते हैं और सबसे पहले तैयारी। तैयारी पहले रोगी को टेस्ट के बारे में समझाया जाता है और उनसे संबंधित जानकारी ली जाती है। सभी संभावित सवाल का उत्तर दिया जाता है और रोगी को स्वस्थ और राय के बारे में जानकारी प्राप्त की जाती है।
दूसरा हुआ टेस्ट का दिन। टेस्ट के दिन रोगी को एक विशेष कमरे में ले जाया जाता है और उन्हें विश्राम करने की अनुमति दी जाती है। एक प्रतिशत एक प्रशिक्षित चिकित्सा या तकनीशियन द्वारा रोगी को उचित स्थिति में रखने के लिए तैनात किया जाता है। तीसरा आपका है उपकरण और सैनिटेशन। एचएसजी टेस्ट के लिए उपयोग होने वाले उपकरण और सामग्री को सैनिटाइज किया जाता है। यह सुनिश्चित किया जाता है कि टेस्ट सुरक्षित है और स्वच्छता से किया जा सके। आपका चौथा है उपस्थिति और स्थानीय एनेस्थीसिया। टेस्ट के लिए रोगी को स्थानीय एनेस्थीसिया दी जाती है, जिससे स्थानीय जिसे स्थानीय बेहोशी भी कहा जाता है। इससे प्रतिक्रियाएँ और तनाव कम हो जाती है और रोगी को आराम मिलता है। उसके नेक्स्ट पांचवा है टेस्ट की प्रक्रिया। टेस्ट के दौरान चिकित्सक या टेक्नीशियन एक रंगीन दृश्य कार्यक्रम का उपयोग करके फैलोपियन ट्यूब की जांच करते हैं और एक विशेष दवा या द्रव्य को एक इंस्ट्रूमेंट के माध्यम से इंजेक्ट किया जाता है। इससे ट्यूब की साफ संरचना, विरोधाभासिता और ब्लॉकेज की जांच की जाती है। छठवां है परिणाम और सलाह। टेस्ट के परिणाम को विशेषज्ञ या चिकित्सक द्वारा विश्लेषण किया जाता है और रोगी को टेस्ट के बारे में बताया जाता है और आवश्यकता अनुसार सलाह दी जाती है। एचएसजी टेस्ट कराने का सबसे अच्छा समय कब होता है? एचएसजी टेस्ट डॉक्टर की सलाह पर निर्भर करता है। वैसे पीरियड के ख़त्म होते ही महिला एचएसजी टेस्ट करवा सकती है। आमतौर पर पीरियड्स के पहले सप्ताह से दूसरे सप्ताह के बीच का समय इस टेस्ट के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएँ वीडियो आपको कैसी लगी। धन्यवाद।